नमस्कार श्रोताओं, मुख्य प्रादेशिक समाचारों के साथ मैं शशिकांत यादव। छत्तीसगढ़ की छठवीं विधानसभा का पहला सत्र आज से शुरू हो गया। प्रोटेम स्पीकर रामविचार नेताम ने नवनिर्वाचित सभी विधायकों को शपथ दिलाई। मुख्यमंत्री विष्णुदेव साय, उप मुख्यमंत्री अरुण साव और विजय शर्मा, नेता प्रतिपक्ष डॉक्टर चरणदास महंत और पूर्व मुख्यमंत्री भूपेश बघेल ने छत्तीसगढ़ी में शपथ ली। सत्र के पहले दिन आज पूर्व मुख्यमंत्री डॉक्टर रमन सिंह को सर्वसम्मति से विधानसभा अध्यक्ष चुन लिया गया है। वहीं कल सदन में राज्यपाल विश्वभूषण हरिचंदन का अभिभाषण होगा। आगामी लोकसभा चुनाव के मद्देनजर अखिल भारतीय कांग्रेस कमेटी ने राष्ट्रीय गठबंधन समिति का गठन किया है। इस समिति में छत्तीसगढ़ के पूर्व मुख्यमंत्री भूपेश बघेल को भी सदस्य बनाया गया है। पूर्व प्रधानमंत्री भारत रत्न अटल बिहारी वाजपेयी की जयंती 25 दिसंबर को राज्य के सभी जिलों और ग्राम पंचायतों में सुशासन दिवस के रूप में मनाई जाएगी। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने 31 दिसंबर को आकाशवाणी से प्रसारित होने वाले मन की बात कार्यक्रम के लिए लोगों से अपने विचार और सुझाव आमंत्रित किए हैं। श्रोता माई जी ओवी ओपन फोरम पर अपने विचार साझा कर सकते हैं। जांजगीर चांपा जिले में आयोजित अग्निवीर भर्ती रैली में पांचवें दिन आज दंतेवाड़ा, जशपुर, कबीरधाम, सरगुजा, बीजापुर, कोंडागांव और बालोद के 1124 युवा शामिल हुए। इनमें से तीन सौ अट्ठासी युवाओं ने दौड़ की परीक्षा उत्तीर्ण की। बीजापुर जिले में माओवादियों के साथ हुई मुठभेड़ के बाद सुरक्षा बलों ने मौके से पांच नग barrel grenade launcher shell BGL बरामद किए हैं। अयोध्या में नवनिर्मित श्रीराम मंदिर में आगामी 22 जनवरी को प्राण प्रतिष्ठा की जाएगी। इस उपलक्ष्य में रायपुर में 21 जनवरी को भगवान श्री राम की भव्य शोभा यात्रा निकाली जाएगी। और इंदिरा गांधी राष्ट्रीय मुक्त विश्वविद्यालय इग्नू में जनवरी 2024 सत्र के लिए विभिन्न पाठ्यक्रमों में ऑनलाइन प्रवेश की प्रक्रिया शुरू हो चुकी है। प्रवेश की अंतिम तिथि 31 जनवरी निर्धारित की गई है। ये थे अब तक के मुख्य प्रादेशिक समाचार। नमस्कार।